क्या हुआ जब रात ढाई बजे एक अकेली लड़की चुपचाप जोशीमठ के नरसिंह मंदिर के अंदर चली गई, लेकिन फिर जो चमत्कार हुआ उसे देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस घटना की शुरुआत करने से पहले महादेव के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। इस घटना की शुरुआत होती है पश्चिम बंगाल के कोलकाता शहर से, जहां प्रिया शर्मा नाम की एक लड़की एमबीबीएस की पढ़ाई कर रही थी। छुट्टी के दिनों में उसने अपने सभी दोस्तों के साथ केदारनाथ जाने की योजना बनाई। दिसंबर सन 2022 के अंतिम सप्ताह में वे लोग केदारनाथ के लिए रवाना हुए। जब उन्होंने ट्रैकिंग करना शुरू किया तब उन्हें समाचार मिला कि आगे मौसम बहुत ज़्यादा खराब हो चुका है। कई स्थानों पर भूस्खलन होने के कारण केदारनाथ की यात्रा को कुछ दिनों के लिए रोक दिया गया है और उन सभी के मन में बहुत निराशा हुई क्योंकि वे काफ़ी दूर से केदारनाथ भगवान के दर्शन करने आए थे। प्रिया के सभी मित्र पुनः कोलकाता लौट गए, लेकिन प्रिया के अंदर एक जिद थी कि मैं केदारनाथ बाबा के दर्शन करके ही रहूंगी और जब तक केदारनाथ की यात्रा पुनः शुरू नहीं हो जाती तब तक उसे रहने के लिए एक ठिकाने की ज़रूरत थी। लेकिन कोई भी होटल व कोई भी कमरा खाली नहीं था, जिस वजह से वो केदारनाथ से इक्यावन किलोमीटर दूर जोशीमठ के लिए रवाना हुई। प्रिया अकेली ही बची थी और जोशीमठ पहुंचते पहुंचते उसे रात की ढाई बज गई। इलाका बहुत सुनसान था और उस जगह से वो पूरी तरह से अनजान थी। जोशीमठ भारत चीन सीमा के समीप एक नगर है जिसकी स्थापना स्वयं आदि गुरु शंकराचार्य ने की थी। रात्रि के ढाई बज रहे थे, इसलिए किसी अनजान लड़की के लिए किसी ने भी जोशीमठ में दरवाज़ा नहीं खोला, लेकिन जिसका कोई नहीं होता है उसके स्वयं महादेव होते हैं। तभी प्रिया को सामने की ओर एक शिव मंदिर दिखाई दिया, लेकिन उसके बाहर ताला लगा हुआ था, तो प्रिया उस मंदिर के बाहर ओटले पर ही सो गई। लेकिन तकरीबन रात चार बजे प्रिया के साथ एक ऐसी घटना घटित हुई जिसे देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उसकी नींद अचानक से खुल गई और उसने नज़ारा देखा कि जोशीमठ में सभी लोग इधर-उधर भाग रहे थे। जब उसने पता करा तो पाया कि जोशीमठ में भूस्खलन हुआ है और यहाँ पर कई सारे घरों में दरारें आ गई है और संभावना है कि जोशीमठ कभी भी जमीन के नीचे धंस सकता है। प्रिया बहुत ज़्यादा डर गई थी। वो मन ही मन ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर रही थी, इतने में ही उसके पैरों के नीचे एक बहुत बड़ा भूसंकलन हुआ और वो उस भूसंकलन की चपेट में आ गई। उसे ऐसा लग रहा था कि अब वो बच नहीं पाएगी, लेकिन अंदर उसे कुछ ऐसे नज़ारे दिखे जिसने प्रिया के होश उड़ा दिए। उस भूसंकलन के अंदर उसे एक ऐसी शिवलिंग नुमा आकृति दिखाई दी जो कि स्वयंभू बाबा केदारनाथ के समान प्रतीत हो रही थी। प्रिया ने उस शिवलिंग को प्रणाम किया और अगले ही पल वो शिवलिंग कहीं पर ओझल हो गई। कुछ लोगों की मदद से प्रिया को उस गड्ढे से बाहर सही सलामत निकाल लिया गया, लेकिन प्रिया समझ चुकी थी कि स्वयं केदारनाथ बाबा ने ही उसे आज दर्शन दिए थे ताकि उसका मनोरथ पूर्ण हो जाए। अगले कई दिनों तक केदारनाथ की यात्रा शुरू नहीं हुई, लेकिन प्रिया तो केदारनाथ के दर्शन स्वयं कर चुकी थी, इसलिए वो पुनः कोलकाता लौट आई। इस घटना को लेकर आप क्या विचार रखते हैं हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले। अभी के लिए आप सभी दर्शकों को हर हर महादेव।